इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
सिज़ोफ्रेनिया एक मानसिक विकार है जिसमें व्यक्ति की सोचने की क्षमता, भावनाएं और व्यवहार असामान्य हो जाते हैं। Rospitril Plus 3 Tablet MD मस्तिष्क में रासायनिक असंतुलन को ठीक करने में मदद करता है जो इस तरह के बदलावों के लिए जिम्मेदार होते हैं। यह विचारों, व्यवहार में सुधार करता है और जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाता है। जब तक डॉक्टर से सलाह न लें, इसे लेना बंद न करें। आपके लक्षणों में सुधार होने में कई सप्ताह लग सकते हैं, इसलिए दवा का उपयोग करते रहें, भले ही आपको नहीं लगता कि यह काम कर रही है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। गोलियों को गीले हाथों से न संभालें। इसे अपने मुंह में डालें लेकिन इसे निगलें नहीं। Rospitril Plus 3 Tablet MD भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Rospitril Plus 3 Tablet MD दो दवाओं का एक मिश्रण है, रिस्पेरिडोन और ट्राइहेक्सीफेनिडिल। रिस्पेरिडोन एक एटिपिकल एंटीसाइकोटिक है जो मूड, विचारों और व्यवहार को बेहतर बनाने के लिए रासायनिक दूतों यानी कि डोपामाइन और सेरोटोनिन के स्तर को संतुलित करके काम करता है। ट्राइक्सिफेनिडल एक एंटीक्लिनिजिक है जो तंत्रिका तंत्र पर काम करता है और कुछ रासायनिक असंतुलन को ठीक करता है जो पार्किंसंस रोग का कारण बनते हैं और एंटीसाइकोटिक उपचार के दौरान होने वाले कुछ दुष्प्रभाव होते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।